हेलो दोस्तों, मैं हूं geologist सुरेंद्र सिंह Lodhi और आप देख रहे हैं नेचुरल जियोलॉजिकल यूट्यूब चैनल। तो हमारे चैनल पर बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो आज हम बताने वाले हैं कि DRILLINGS के बाद CORE कैसे निकलता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जिस अर्थ सरफेस का इन्वेस्टिगेशन कर जियोलॉजिकल डाटा लेना है तो उस एरिया में DRILLINGS प्रोसीजर के हिसाब से DRILLINGS करेंगे, जिसमें H Q, N Q, B Q size इत्यादि आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कई प्रकार की DRILLINGS होती है, जिसमें बिट डायमंड बिट यूज किए जाते हैं, जिसमें डायमंड बिट कई प्रकार के होते हैं जो आने वाले वीडियो में बताएंगे। और स्टेटा geology का कैसा है और डेप्थ कितना जाता है बोर होल पर डिपेंड करता है कि केसिंग कितना तक डालना है, ये बहुत ज़रूरी होता है। और इसके बाद DRILLINGS की जाती है, फिर आप तीन मीटर का रन चलाते हैं, मतलब तीन मीटर का बैरल होता है, जो कि barrel single tube, double tube, triple tube type का tube होता है। फिर DRILLINGS में आपका एक रन फिनिश हुआ तो फिर इसके बाद tube के माध्यम से बायर लाइन की सहायता से बाहर निकाल लेते हैं। तो इस प्रकार आप देख रहे हैं कि अर्थ सरफेस पर CORE प्राप्त कर लिया जाता है, जो जियोलॉजिकली बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, जो कि हम आने वाले वीडियो में बताएंगे कि diamond core drilling geologically से कितना इम्पोर्टेंट होता है। तो आप सबसे निवेदन है कि आने वाले वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जय हिंद दोस्तों।